आज मैं बनाने वाली हूँ पोहे से बनने वाला बहुत ही healthy breakfast की रेसिपी। यहाँ पे मैं बना रही हूँ छः लोगों के लिए, तो इसलिए यहाँ पे मैंने लिया है 400 ग्राम poha और साथ ही लिया है एक गाजर, एक प्याज, छः सात हरी मिर्च और थोड़े से करी लीव्स, एक टमाटर और बीन्स। सभी को मैंने अच्छे से धो के बारीक काट लिया है। सब्जियां हैं यहाँ पे आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो चलो इस रेसिपी को बनाना करते हैं स्टार्ट। इसे बनाने के लिए मैंने लोहे की कढ़ाई में थोड़ा सा दो चम्मच के आसपास ऑयल डाल दिया है और अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा। जीरे को अच्छे से चटकने तक भून लेंगे। जीरा हमारा अच्छे से चटकने लग गया है। अब इसमें डाल देंगे करी पत्ते। करी पत्ते भी हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे बीन्स और गाजर। अभी हमें प्याज और हरी मिर्च नहीं डालनी है, टमाटर भी नहीं डालने हैं। अभी हमें खाली बीन्स और गाजर को ही अच्छे से एक मिनट के आसपास भून लेना है, पका लेना है। इसे एक मिनट ढक के पका लेंगे। एक मिनट हो चुका है और अब हम इसे चेक कर लेते हैं। बीन्स और गाजर को हमें ओवर कुक नहीं करना है, हल्का सा इन्हें कुक कर लेना है। और अब मैं इसमें डाल दूंगी टमाटर। टमाटर आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि आजकल टमाटर बहुत ज़्यादा महंगे हो रखे हैं। और अब मैं इसमें डाल दूंगी नमक। नमक अभी हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा ही नमक डालेंगे जिससे टमाटर हमारा अच्छे से गल जाए। अभी हमें नमक का विशेष ध्यान रखना है, नमक ज़्यादा नहीं डालना है, बस इतना ही डालना है जिससे हमारे टमाटर अच्छे से गल जाए। अब हम पोहे को धो लेते हैं। हमारा टमाटर जब तक गल जाए तब तक हमारे पोहे अच्छे से रेस्ट कर लेंगे। दो मिनट मतलब एक दो मिनट के आसपास इसे धो के अच्छे से रेस्ट करने के लिए रख देंगे। एक से डेढ़ मिनट हो चुका है। सब्जी आप देख सकते हैं हमारे अच्छे से कुक हो चुकी हैं। टमाटर भी हमारा अच्छे से गल चुका है।
अब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज और हरी मिर्च को हमने पहले इसलिए नहीं डाला क्योंकि हमें इसे ज़्यादा पकाना नहीं है। इससे इसका जो ब्रेकफास्ट हम बना रहे हैं इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। प्याज हमें कच्चे कच्चे ही चाहिए इसमें। कुछ ही सेकंड हम प्याज को अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। प्याज भी हमारा हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे मसाले। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर लिया है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर। मसाले आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। और मसालों को भी अच्छे से भून लेंगे। मसाले भी हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे poha. poha हमारा बहुत ही अच्छे से, बहुत ही अच्छा सा सॉफ्ट हो चुका है और जो इसमें पानी था वो भी इसने एब्जॉर्ब कर लिया है और बाकी एक्स्ट्रा वाटर गिर चुका है। अब इसे डाल देंगे सब्जियों में। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप इसमें ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक मैंने आपसे स्टार्टिंग में बोला था कि हमें इसमें नमक कम रखना है, तो अभी हम इसमें नमक डाल के इसे अच्छे से एक मिनट चलाते हुए पका लेंगे, जिससे सभी मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो जाएं।
और आप देख सकते हैं सभी मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और बहुत ही अच्छा खिला खिला poha हमारा बनके रेडी हो चुका है। झटपट बनके रेडी हो जाता है ये ब्रेकफास्ट और खाने में बहुत ही टेस्टी लजीज लगता है। आप इसमें अपने इच्छा के हिसाब से ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे नहीं डाले हैं अभी। बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को, अगर मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अपने कमेंट करके आप अपनी रेसिपी भी मुझे भेज सकते हैं और प्लीज़ कमेंट करके बताएँ कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी।